नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस gharelu khabar चैनल में। दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो में तुलसी पूजा, तुलसी के पौधे, तुलसी के पौधों की देखभाल कैसे करें, घर में अगर आपने तुलसी लगा रखी है तो जानिए ये बातें। अगर घर में है तुलसी का पौधा तो इन बातों का रखें ध्यान, इसकी जानकारी लेके आई हूँ। हिंदू धर्म के अनुसार तुलसी की पूजा एक देवी के रूप में की जाती है, इसलिए हर घर में तुलसी का पौधा पाया जाता है। यही कारण है कि प्राचीन समय से ही हर घर में तुलसी का पौधा लगाने की प्रथा चलती आ रही है। तुलसी का पौधा कहा जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वह पूजनीय स्थान होता है और वहाँ कोई बीमारी या मृत्यु के देवता नहीं आ सकते। धार्मिक कार्यों में पूजा की जाने वाली तुलसी एक बहुत ही फायदेमंद औषधि भी है। अपने धार्मिक महत्व के कारण तुलसी का पौधा हर हिंदू परिवार में रखा जाना जरूरी है। अगर अभी तक आपने तुलसी का पौधा घर में नहीं लाया है तो मेरा ये वीडियो सुन के आप ज़रूर अपने घर में एक तुलसी का पौधा लाएं। और अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो आज मैं अपने वीडियो में कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जो ध्यान न रखने पर आप बर्बादी के कगार पे पहुंच सकते हैं। इसलिए मेरी इन बातों का विशेष ध्यान रखिएगा और तुलसी की सेवा कीजिएगा, तुलसी की नियमित पूजा करिएगा। इससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। तो दोस्तों, मेरा है वीडियो कि क्या आपके घर में तुलसी है, कहीं आप ये गलतियां तो नहीं कर रहे हैं, तुलसी के देखभाल में तुलसी के से जुड़ी बातें क्या है। तो आइए जानते हैं वो कौन-कौन सी तुलसी से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें हैं। तो घर में लगा तुलसी का पौधा सूख जाता है तो तुरंत उसे किसी कुएं या पवित्र नदी या तालाब में प्रवाहित कर देना चाहिए। सूखा पौधा रखना अशुभ माना जाता है। तुलसी का पौधा हटा देने से के बाद तुरंत नई तुलसी का पौधा लगा देना चाहिए। घर में सूखा पौधा होने से बरकत पर बुरा असर पड़ता है, इसलिए घर में तुलसी का हरा भरा और स्वस्थ पौधा रखना चाहिए। तुलसी के पत्तों को ग्यारह दिन तक बासी नहीं माना जाता है। इसकी पत्तियां पर हर रोज जल छिड़क कर पुनः भगवान को अर्पित किया जा सकता है। तुलसी का पत्ता बिना नहाए नहीं तोड़ना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार यदि कोई भी व्यक्ति बिना नहाए तुलसी का पत्ता तोड़ता है तो पूजन में ऐसे पत्ते भगवान द्वारा स्वीकार नहीं किए जाते हैं।
तुलसी का पौधा घरों और मंदिरों में लगाया जाता है, साथ साथ ही साथ इसकी पत्तियां भगवान विष्णु को अर्पित की जाती है। विष्णु की पूजा बिना तुलसी के पत्ते की नहीं होती। तुलसी का अपमान नहीं करना चाहिए। जिस घर में तुलसी लगी हो वहाँ उसकी रोज़ पूजा होनी चाहिए। माना जाता है कि तुलसी जी को पूजने वाला व्यक्ति स्वर्ग में जाता है। तुलसी में प्रतिदिन जल चढ़ाने से आयु लंबी होती है। तुलसी के पत्तों का सेवन करते समय ध्यान रखें कि इन पत्तों को चबाएं नहीं बल्कि निगल जाएं। तुलसी का सेवन करने से कई रोगों में लाभ प्राप्त होता है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी के पत्ते कुछ खास दिनों में ही तोड़ने चाहिए। ये दिन है जिस दिन आप तुलसी के पत्ते ना तोड़ें। एकादशी में तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। रविवार के दिन ना तो तुलसी की पूजा करें, ना जल चढ़ाएं और ना शाम में दीपक जलाएं और तुलसी के पत्ते भी इस दिन बिल्कुल ही ना तोड़ें। और चंद्रग्रहण या सूर्य ग्रहण काल में तुलसी के पत्ते बिल्कुल नहीं तोड़ने चाहिए। रात के समय तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। बिना उपयोग के दोस्तों, बिना उपयोग के तुलसी के पत्ते कभी नहीं तोड़ने चाहिए। ऐसा करने पर व्यक्ति को दोष लगता है। शिवलिंग पर तुलसी की पत्ती नहीं चढ़ाई जाती। तुलसी के पौधों को घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा घर और मंदिरों के बाहर लगाया जाता है। कहा जाता है कि गणेश पूजन में तुलसी की पत्ती वर्जित है। मीन्स गणेश पूजा में भी तुलसी की पत्तियां नहीं चढ़ानी चाहिए। शिवलिंग पे भी तुलसी की पत्तियां नहीं चढ़ानी चाहिए और गणेश पूजन में भी नहीं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो नेक्स्ट टाइम से जब भी आप पूजा करें, जब भी पत्तियां तोड़ें, जल चढ़ाएं, तो मेरी इन बातों को, इन महत्वपूर्ण बातों को ध्यान में रखते हुए आप पूजा करें, पत्तियां तोड़ें, आपको ज़रूर शुभ फल की प्राप्ति होगी, आपके घर में बरकत होगी, बर्बादी के कगार पे नहीं पहुंचेंगे, बरकत हमेशा रहेगी। तुलसी माँ लक्ष्मी है। आशा करती हूँ वीडियो बहुत बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.